Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So NTA UGC NET Paper 1 के फाइनल प्रिपरेशन के लिए टॉप 25 मोस्ट एक्सपेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज आज मैं लेकर आई हूँ। इस सेशन में सबसे खास बात यह है कि हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ मैं आपको इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन और साथ ही कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगी जिससे बहुत ईजिली आप सभी अच्छा स्कोर कर सकते हैं।
सो फर्स्ट क्वेश्चन है the study of why does stressful living results in heart attack. इस क्वेश्चन में दो टर्म्स दी हैं कि जो भी पर्सन तनावपूर्ण जीवन जीते हैं उनको हार्ट अटैक आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब कहा है कि ये कौन सी रिसर्च हमें बताता है। Options are descriptive, explanatory, correlational या फिर फिजिबिलिटी रिसर्च। अब देखो स्टूडेंट्स, ये दो चीजें एक दूसरे पर डिपेंडेंट है कि कोई अगर तनावपूर्ण जीवन जी रहा है तो श्योरिटी है कि उनको हार्ट अटैक आने के चांसेस हैं। इस चीज को रिसर्च में कहा जाता है कॉज एंड इफेक्ट, कि एक चीज की वजह से किसी दूसरे चीज पर प्रभाव उसका पड़ सकता है। एंड जब भी हम रिसर्च में कॉज एंड इफेक्ट की बात करते हैं, इसका मतलब है we are talking about explanatory research, यानी कि व्याख्यात्मक शोध। सो इसका करेक्ट आंसर है option number B. Next question is the research stream of immediate application is. तो वो कौन सा रिसर्च होता है जिसमें इमीडिएटली हमें एक्शन लेना पड़ता है? अब देखो कई जगह ऐसी होती है जैसे हॉस्पिटल है या स्कूल मैनेजमेंट है, वहां पर अगर कोई इश्यूज हो जाते हैं तो सोचने समझने का या डिस्कशन करने का मौका नहीं मिलता, वहां पर हम लोगों को इमीडिएटली एक्शन लेना पड़ता है। तो ऐसे में करेक्ट आंसर क्या है? कॉन्सेप्चुअल रिसर्च। क्या उस समय अगर हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो हम आगे कुछ कर सकते हैं? नहीं। एक्शन रिसर्च, इमीडिएटली हमें वहां पर कुछ ना कुछ निर्णय लेना होता है। फंडामेंटल रिसर्च यानी कि बेसिक रिसर्च जो कि सिर्फ नॉलेज को गेन करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, या फिर एम्पेरिकल रिसर्च जो कि केस स्टडी के दौरान सबसे ज्यादा इस्तेमाल की जाती है। तो इस ऑप्शन, इस क्वेश्चन में करेक्ट आंसर है option number two, that is action research. अब आप लोगों ने अप्लाइड रिसर्च का नाम भी सुना होगा। एक्शन रिसर्च जो होता है वो अप्लाइड रिसर्च का ही एक टाइप होता है एंड इमीडिएटली जब भी हमें कोई डिसीजंस लेने होते हैं तो वहां पर ये दोनों ही रिसर्च को यूज किया जाता है। स्टूडेंट्स, अगर अभी भी आपने Paper 1 की रिवीजन नहीं की है तो आपके लिए क्विक रिवीजन क्वेश्चन बैंक हम लेकर आए हैं, जहां पर आपको अपडेटेड एमसीक्यूज हम प्रोवाइड करवाते हैं। आप सभी को ये तो पता ही होगा कि 2021 के बाद Examination का कितना पैटर्न चेंज हो गया है, लेकिन अभी तक यानी कि जून 2023 तक एनटीए वही सवालों को बार-बार पूछ रहा है। इसीलिए इस क्वेश्चन सीरीज में हम 2021 से लेकर के जून 2023 तक के सभी क्वेश्चंस, लगभग 90 से भी ज्यादा शिफ्ट के क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए हैं, वो भी यूनिट वाइज सॉल्यूशन के साथ। यानी कि यहाँ पर हर एक यूनिट के 500 से ज्यादा क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको लगभग 100 क्वेश्चंस पढ़ने के बाद ही एक चीज बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि वही क्वेश्चंस, वही पैटर्न, वही चीजें बार-बार एग्जाम में घुमा फिरा करके पूछी जाती हैं। सो, अगर आप लोग इन क्वेश्चंस को भी हर एक यूनिट के लगभग 200 क्वेश्चंस भी अभी एग्जाम से पहले अगर पढ़ लेते हो ना, तो आपको कोई नहीं रोक सकता Paper 1 में 80 प्लस स्कोर करने में। साथ आपको शॉर्ट नोट्स और मोस्ट रिपीटेड एमसीक्यूज भी हम देते हैं, ये हम इसे as it is questions exam में आएंगे ही। सो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके आप इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए एंड इसके लिए सिर्फ एक ही बार फीस देनी होगी 699। Next question is the web portal of Swayam Prabha is maintained by. So Swayam Prabha क्या है? ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, बेस्ट प्लेटफॉर्म है एजुकेशन के लिए। सो, इनका एक वेब पोर्टल है जो कि मेंटेन करता है Doordarshan, Google India office, IIT Kharagpur या फिर इन्फ्लिबनेट सेंटर। ओके, सो स्वयं प्रभा को मेंटेन किया जाता है इन्फ्लिबनेट सेंटर के द्वारा। अब यहाँ पर एक होमवर्क क्वेश्चन पहले मैं आपको देती हूँ कि स्वयं प्रभा, इतना तो मैंने बता दिया कि ये हमें डीटीएच चैनल सर्विसेज प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। अब होमवर्क क्वेश्चन ये है कि कितने डीटीएच चैनल स्वयं प्रभा हमें देता है एंड कितने सेशंस उसमें डेली रन होते हैं। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो बार-बार एग्जाम में आता है। ओके, सो जैसे कि इस क्वेश्चन में पूछा गया था, करेक्ट आंसर है इन्फ्लिबनेट। सो इन्फ्लिबनेट के फुल फॉर्म क्या होती है? इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क, ठीक है, इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क ये होता है INFLIBNET centre. Next question is andragogy is also refer to as. So teaching aptitude का ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एंड्रागोगी की बात की जाए, इसका मतलब है we are talking about adult learning. So यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो हर एक ऑप्शन में अडल्ट लर्निंग की बात की गई है। तो ये क्या होता है? Compressed theory of adult learning, comprehensive theory of adult learning, continued theory of adult learning या फिर condensed theory of adult learning. Okay, so andragogy होता है comprehensive theory of adult learning. इसमें बहुत ही ज्यादा डिटेल में बताया जाता है कि अडल्ट लर्नर्स कैसे सोचते हैं, क्या उनके विचार रहते हैं किसी भी पॉइंट को लेकर के। एंड साथ ही एंड्रागोगी में adult learning and adolescent learning दोनों में डिफरेंस भी बताया जाता है। Correct answer is option number 2. Next question is alternative education is also known as, यानी कि वैकल्पिक शिक्षा को और क्या कहा जाता है? Family education, non traditional education, traditional education या फिर नॉन फैमिली एजुकेशन। देखो ऑल्टरनेटिव एजुकेशन, जैसे आप लोगों ने ओपन स्कूल्स के बारे में पढ़ा होगा, डिस्टेंस एजुकेशन के बारे में पढ़ा होगा, ये सब एजुकेशन क्या होती हैं? इनफॉर्मल होती है, नॉन ट्रेडिशनल एजुकेशन होती है। तो ऑल्टरनेटिव एजुकेशन मतलब नॉन ट्रेडिशनल एजुकेशन। एंड यहाँ पर प्राइमरी एजुकेशन जो होती है वो होती है हमारी स्कूल एंड कॉलेज की एजुकेशन, जहां पर डेली स्टूडेंट्स को कॉलेज या स्कूल जाना होता है, लेक्चर्स अटेंड करने होते हैं। एंड ऑल्टरनेटिव एजुकेशन क्या होती है, जैसे जॉब के साथ साथ बच्चे पढ़ाई करते हैं, जॉब के साथ साथ एक्स्ट्रा कोर्सेज करते हैं, वो सब नॉन ट्रेडिशनल यानी कि ऑल्टरनेटिव एजुकेशन में चीजें आती हैं। अगला क्वेश्चन है, during teaching a teacher statements and encourage statements that encourage students to elaborate on an answers, either their own words or that of others will be called. Exact definition दी हुई है, टीचिंग का ही एक मेथड है जिसकी ये डेफिनेशन है। इसमें कहा है कि टीचर की एक स्टेटमेंट, कई बार हम टीचर्स कुछ बच्चों को बोल देते हैं, अगर मैं एक ऐसी स्टेटमेंट बोल रही हूँ जिसमें मैं किसी स्टूडेंट को मोटिवेट कर रही हूँ, एनकरेज कर रही हूँ कि आपने जो आंसर दिया है वो सही दिया है, उसको थोड़ा सा और इलेबोरेट करो, चाहे बुकिश लैंग्वेज में चाहे अपनी भाषा में ईजीएस्ट वे में उसको इलेबोरेट करो। ऐसा जब टीचर बोलते हैं तो वो टीचिंग का कौन सा स्किल माना जाता है? Options are structuring, instructional variety, engagement in the learning process या फिर probing. So correct answer here is option number 4, that is probing. ये एक बेस्ट टीचिंग स्किल मानी जाती है जिसमें एज अ टीचर आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आप किसी स्टूडेंट को मोटिवेट करो। एंड यहाँ पर इंस्ट्रक्शनल वेराइटी, बहुत से स्टूडेंट्स ने आंसर जरूर सोचा होगा। इंस्ट्रक्शनल वेराइटी होती है लर्निंग को कैसे हम अलग-अलग तरीके से पढ़ा करके इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, कि अगर टीचिंग का, लर्निंग का एक तरीका काम नहीं कर रहा तो उसको बदल कर हम किसी और तरीके से स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट अपने तरफ बढ़ा सकते हैं। Next question is, in which method of research the independent variable is manipulated to observe and measure, measure its effects on dependent variable? So research aptitude का ये क्वेश्चन है, वेरिएबल्स में से पूछा गया है। जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं उनको अगर मैनिपुलेट किया जाए, उनमें अगर कुछ चेंजेस लाए जाएं एंड उनको चेंज होने के बाद उसका जो इफेक्ट है वो डिपेंडेंट वेरिएबल पर अगर हमें नजर आ जाए तो इस रिसर्च को क्या कहा जाता है? Options are ex post facto, experimental, case study या हिस्टोरिकल। अब देखो हिस्ट्री में तो जो चीजें हो चुकी हैं वो हो चुकी हैं, इससे किसी भी चीज पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ सकता, आप जितनी मर्जी रिसर्च कर लो। अगर हम लोग यहाँ पर एक्सपेरिमेंटल रिसर्च को मानकर चलें तो साइंस लैब में अगर कोई एक्सपेरिमेंट करता है, एक केमिकल को दूसरे केमिकल से मिला देता है, तो पहले वाले केमिकल में भी तो कोई ना कोई चेंजेस होंगे ना, यानी कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल में चेंजेस करने से डिपेंडेंट वेरिएबल में भी बदलाव, उसके इफेक्ट देखे जा सकते हैं। ये होता है एक्सपेरिमेंटल मेथड। कहीं पर भी किसी के भी चेंजेबल फिनोमिना की अगर बात की जा रही हो तो आप लोगों ने एक्सपेरिमेंटल मेथड को ही सिलेक्ट करना है। Okay, next question is, a student's T test is typically used in.
देखो टी टेस्ट यूज होता है, एक हमारे पास जी टेस्ट होता है रिसर्च में, टीचिंग में सॉरी, ठीक है। सो टी टेस्ट यूज किया जाता है in comparing two groups to see if their means differ, ठीक है। दो अलग अलग ग्रुप्स हैं स्टूडेंट्स के, दोनों को हमने सेम टास्क करने के लिए दे दिया। अब हमें देखना है कि टी टेस्ट हमें ये बताता है कि दोनों ही ग्रुप्स की क्या परफॉर्मेंस रही, सेम टाइम दिया गया था, सेम टास्क उनको दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इज बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन है, formative, summative, criterion referenced and norm referenced. Direct definitions दी गई हैं। परसेंटाइल रैंक, देखो अगर आपने थियरी सेशंस मेरे देखे हैं तो आपको पता होगा कि परसेंटाइल रैंक कहाँ पर दिए जाते थे। फाइनल एग्जाम्स में परसेंटाइल रैंक दिए जाते हैं एंड फाइनल एग्जाम्स मतलब समेटिव इवैल्यूएशन। सो बी का, बी को हम ए से मैच कर लेंगे, बी को फर्स्ट से मैच करके देखो आंसर तो आपको यहीं से मिल गया, ठीक है। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन होता है जो क्लास के दौरान टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में डिस्कशंस होती हैं। ओके, सो यहाँ पर आप लोग इसमें आंसर में थोड़ी सी गड़बड़ है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री ही होगा। Formative evaluation, standards indicative of mastery, summative evaluation, percentile rank and standard scores are used for reporting. Criterion reference में क्राइटेरिया सेलेक्ट कर दिया जाता है, जैसे मैंने मान लिया कि जिन स्टूडेंट्स के 60% से ज्यादा मार्क्स होंगे सिर्फ मैं उन्हीं को पास करूंगी, तो ये क्राइटेरिया जहां पर सेट कर दिया जाता है, it's intention to जज लर्निंग स्टैंडर्ड्स, ठीक है। एंड नॉर्म रेफरेंस क्या करता है, एक स्टूडेंट के परफॉर्मेंस को दूसरे स्टूडेंट्स के परफॉर्मेंस के साथ कंपेयर किया जाता है। The intention of using it is to identify scope and potential for improvement. Next question is also very important. The phrase TL modeling of teaching implies that. TL, अब देखो टीचिंग लर्निंग बहुत इजी है। टीचिंग लर्निंग मॉडल जो होता है वो क्या बताता है, वो हमें सिर्फ यही बताता है कि teaching and learning are integrally related acts, ठीक है। अब ये कैसे पॉसिबल है, अगर एक टीचर अच्छा पढ़ा रहा है तो दिखती सी बात है कि स्टूडेंट्स का स्कोर अच्छा रहेगा, स्टूडेंट्स का रिजल्ट भी अच्छा आएगा, तो इसीलिए ये दोनों चीजें इंटीग्रली एक दूसरे से रिलेटेड होती हैं। Next is teaching differs from training and conditioning in so far as it promotes. Teaching और ट्रेनिंग मैंने डिफरेंस आपको बताए हैं कि दोनों चीजें एक दूसरे से अलग होती है। किस बेसिस पे, discipline drill, critical thinking, steady association या फिर mastery of facts.
ठीक है, सो ये क्रिटिकल थिंकिंग के लेवल पर चीजें एक दूसरे से बिल्कुल हमेशा अलग रहती है। टीचिंग में एक टीचर आकर के स्टूडेंट्स को नॉलेज देते हैं, उनके साथ अपना नॉलेज शेयर करते हैं, उनको कुछ नया सिखाते हैं। ट्रेनिंग एक शॉर्ट पीरियड के लिए चलता है, वन ईयर या फिर कुछ मंथ्स के लिए। एंड कंडीशनिंग क्या होता है, जो ऑलरेडी इनबिल्ट या फिर ऑलरेडी चीजें किसी स्टूडेंट के पास हैं, उनको जो नॉलेज है उस चीज को एक बेटर वे में लेकर जाना। सो क्रिटिकल थिंकिंग ही इन चीजों को आपस में अलग करती है। Next question is a proposal that may provisionally serve as a starting point for further research is known as. ठीक है, सो इसको कहा जाता है हाइपोथेसिस, थियोरी, मॉडल या फिर प्रिंसिपल। रिसर्च को स्टार्ट करने के लिए एक इनिशियल लेवल पर इसको यूज किया जाता है, ये होता है hypothesis. Hypothesis steps of research में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब देखो, सबसे पहला रिसर्च में होता है आप लोगों को प्रॉब्लम के बारे में पता होना चाहिए जिसका सॉल्यूशन आप लोग ढूंढना चाहते हो। उसके बाद क्या हो जाता है, आप लोगों को हाइपोथेसिस भी जनरेट करना पड़ता है, परिकल्पना करनी पड़ती है कि अब इसका सॉल्यूशन लेने के लिए ये ट्रिक ट्राई करें, ये करें या फिर ये करें। तो एक हाइपोथेसिस एक ऐसा स्टेप होता है जहां से हमें आगे का रास्ता क्लियरली मिल जाता है। Next is arrange the following steps in the process of hypothesis testing in proper sequence. So hypothesis testing के भी कुछ स्टेप्स होते हैं। वैसे तो देखो मैंने आपको बताया है कि स्टेप्स ऑफ रिसर्च होते हैं, उसी का एक पार्ट होता है हाइपोथेसिस। अब हाइपोथेसिस करने का भी कुछ रूल्स होते हैं, कुछ स्टेप्स होते हैं जो इस पेपर में पूछे गए हैं। ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। ओके, सो हाइपोथेसिस के लिए सबसे पहले हमें सेटअप करना होता है नल या ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को। अगर इस चीज को हमने सेटअप कर लिया तो आगे की चीजें इजी हो जाती हैं। यहाँ से देखेंगे तो ये दो ऑप्शंस हमारे गलत हैं। उसके बाद select the level of significance, महत्व का स्तर हमें देखना है कि किस लेवल पर कितना इंपॉर्टेंस हमें किसी चीज को देना है। अगला है फिर हमारे पास सी या ई, दो ऑप्शंस हैं, ठीक है। तो सी बोलता है एस्टैब्लिश द डिसीजन रूल, निर्णय नियम को स्थापित करना कि ये हमारा डिसीजन रूल है, हमें इतने के बीच में ही काम करना है। या फिर अगला है सिलेक्ट टेस्ट स्टेटिस्टिक्स। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर कि हम सिग्निफिकेंस के लेवल को सेलेक्ट करने के बाद टेस्ट के स्टेटिस्टिक को सेलेक्ट करते हैं। अब हाइपोथेसिस सेलेक्ट करने के बाद हमें उसकी टेस्टिंग भी करनी जरूरी होती है, तभी उसको फाइनलाइज किया जा सकता है कि क्या जो हाइपोथेसिस हम सही मान रहे हैं वो एक्चुअल में सही है या नहीं है। ये टेस्टिंग बहुत ज्यादा जरूरी होती है। ओके, सो इसलिए करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर फोर। इसके बाद आप देख सकते हो, इसके बाद आता है establish the decision rule, then we have performance computations and last में कंक्लूजन को ड्रॉ किया जाता है।
Next question is, when a sample is chosen because it is available to the researcher, it is known as what? So it is known as probability sampling, convenience sampling, systematic या फिर objective sampling. तो देखो ऑब्जेक्टिव सैम्पलिंग नाम का तो कोई भी पॉइंट रिसर्च में होता ही नहीं है, ठीक है। कन्वीनियंस क्या होता है आपके पास? अब मैं आपको बोल रही हूँ ना कि आप आ, कल मुझसे मिलना, अब आप पूछोगे कि किस समय मिलना, मैं बोलूंगी अपने कन्वीनियंस के हिसाब से कभी भी आ जाना मुझसे मिलने। तो कन्वीनियंस होता है कि जो बेस्ट टाइम आपको सूट करता है, जो बेस्ट अवेलेबल फ्री टाइम आपके पास है। तो कन्वीनियंस सैम्पलिंग भी ऐसे ही होता है जो अवेलेबल है। अब आपने रिसर्च के लिए कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लड़ाया, आपके पास जो अवेलेबल चीजें थी, थी आपने उनको उठा लिया और अपना रिसर्च क्या कर दिया, डायरेक्टली स्टार्ट फिर यहाँ से कर दिया। ओके, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे भी हम सैम्पलिंग को डिटेल में देखेंगे। कन्वीनियंस सैम्पलिंग करेक्ट है। Which of the following curriculum development models come under technical scientific model? So देखो technical scientific model इतना important तो नहीं है, but फिर भी ये है टाबाज मॉडल, ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। Next question is, reflective level teaching is different from memory level because the pattern of communication that is involved in reflective level teaching is basically what? So आपको पता है टीचिंग के तीन लेवल्स होते हैं, रिफ्लेक्टिव, मेमोरी सबसे छोटा होता है memory, then we have reflective level, ठीक है, सबसे छोटा मेमोरी, सबसे हाईएस्ट लेवल होता है रिफ्लेक्टिव लेवल, एंड मिडल में आता है understanding level of teaching. तो इसमें कहा है कि रिफ्लेक्टिव लेवल जो है वो मेमोरी लेवल से बहुत अलग होता है, बिल्कुल सही। अब इसका कारण क्या है, because the pattern of communication that is involve in reflective level is basically, it is basically transactional, ठीक है, ये क्या होता है, ट्रांजैक्शनल मॉडल होता है। तो यहां से एक चीज क्लियर हो गई कि रिफ्लेक्टिव लेवल आपका ट्रांजैक्शनल होता है। Next question is, which of the following evaluation system provides choice for students to select from the prescribed courses? So कुछ समय पहले ही हायर एजुकेशन में ये इनिशिएटिव लिया गया है कि स्टूडेंट्स अपने हिसाब से अपने सब्जेक्ट्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सिस्टम आया है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। इसके नाम से पता चला है अपने चॉइस के सब्जेक्ट्स को चूज किया जा सकता है एंड क्रेडिट भी यहाँ पर स्टूडेंट्स को उस लेवल पर ही मिलते हैं। तो that is CBCS. Next is, which of the following is a method of quantitative research? So quantitative research की जब भी हम बात करते हैं तो वो हमेशा स्ट्रक्चर्ड अप्रोच को ही फॉलो करता है, ये हमेशा क्वांटिटी पर फोकस करता है।
Next question is in research null hypothesis यानी कि शून्य परिकल्पना when rejected offers scope of accepting the alternative और ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। ठीक है, तो इसमें कहा है कि जब भी हम नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं मतलब कि हम ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर रहे हैं। बिल्कुल सही, क्योंकि नल के अलावा और ऑप्शन सिर्फ ऑल्टरनेटिव का ही होता है। अगर हम इसको भी रिजेक्ट करके कुछ नहीं करेंगे तो फिर हाइपोथेसिस का मतलब ही क्या बना। इसलिए नल को रिजेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली ऑल्टरनेटिव को हम सेलेक्ट कर रहे होते हैं। Next is when the null hypothesis is rejected but there will be chances for committing a beta rather than alpha error. तो ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, इसीलिए फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है और सेकंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Correct answer is option number 3। ऐसे केस में जब भी हम नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं वो अल्फा एरर होता है। Next is which of the following research method employs internal and external criticism for shifting as evidences and data. तो ये होता है historical method. Correct answer is option number 3। Next question है सैम्पलिंग से रिलेटेड जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें पूछा है non probability sampling. Okay, so दो टाइप्स होते हैं सैम्पलिंग के, प्रोबेबिलिटी एंड नॉन प्रोबेबिलिटी, दोनों के फर्दर फोर फोर टाइप्स होते हैं। ठीक है, simple random, dimensional. Simple random जो है इसका नाम ही बताता है ये प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग है। डायमेंशनल सैम्पलिंग होता है आपका नॉन प्रोबेबिलिटी। ऑलरेडी एक वीडियो है जिसमें ट्रिक्स के साथ ये चीजें याद करवाई गई हैं। तो ऑप्शन नंबर 2 आ गया। देखो यहाँ पर ऑप्शन 1 है तो ये ऑप्शन गलत है, यहाँ पर भी 1 है तो ये भी गलत है। ठीक है, इसके बाद स्नोबॉल सैम्पलिंग, स्नोबॉल सैम्पलिंग भी नॉन प्रोबेबिलिटी होता है। Then we have cluster sampling, cluster sampling आता है आपका प्रोबेबिलिटी के अंदर। Then we have quota sampling, that is also non probability, and stratified sampling आ जाता है। ठीक है, सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 2, 3 एंड 5। यहां से आप याद रख सकते हो नॉन प्रोबेबिलिटी है convenience, voluntary response, purposive and snowball. Already detailed video है, link will be in the link I will add in the description box. Next question is, a researcher studies the effect of peer group interaction on learning styles. The variable learning style in the study function is the dependent variable. ठीक है, निर्भर चर की as it is definition है। Which among the following is not a kind of plagiarism? So plagiarism क्या होता है? साहित्यिक चोरी होती है जो कि रिसर्च के दौरान अगर की जाए तो वो एक अपराध के रूप में मानी जाती है। ठीक है, सो इसमें कहा है not a kind. Patch writing, ऊपर से गलती करके उसको लिख देना, that is also a type of plagiarism. Untainted plagiarism, accidental, accidental जो होता है होता तो वो भी प्लेजरिज्म ही, इसमें नॉट पूछा है। डायरेक्ट भी एक टाइप ही है अनटेंड प्लेजरिज्म, यानी कि बेदाग साहित्यिक चोरी, उसको किसी भी तरीके की साहित्यिक चोरी नहीं माना जाता है। Next is according to the behaviourist school of psychology the teacher is. So behaviourist theory जो होती है, बिहेवियरिस्ट स्कूल ऑफ साइकोलॉजी है, उसके हिसाब से वो बोलते हैं कि टीचर एक ऐसा पर्सन होता है जो कि स्टूडेंट्स के लेवल के हिसाब से, उनके इंटरेस्ट और उनके माइंडसेट के हिसाब से क्लासरूम के एनवायरनमेंट को क्रिएट करता है। यानी कि अगर छोटे बच्चे हैं तो पोएम्स के थ्रू, गानों के थ्रू, गेम्स के थ्रू उनको सिखाएंगे। बड़े बच्चे हैं तो उनको उस लेवल पर सिखाएंगे कि उनका प्रीवियस नॉलेज कितना है। तो इस हिसाब से यहाँ पर देखते हैं करेक्ट आंसर क्या है। Classroom facilitator, no. Store house of knowledge, ऐसा नहीं कि ज्ञान का भंडार है बस पटक दो बच्चों पर, ये भी गलत है। A leader in the classroom, teacher एक लीडर कभी भी नहीं होता है क्लासरूम में, ठीक है। लास्ट है creator of favourable learning conditions, एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना जहां पर बच्चे इंटरेस्ट के साथ चीजों को समझ भी सके और उनको पढ़ भी सके। Correct answer is option number 4। Next question है application, analysis and synthesis are example of. So आपके पास जो नॉलेज है, आपने उस नॉलेज को अप्लाई भी किया, उसका विश्लेषण भी किया और फिर उसको सिंथेसिस यानी कि उसका संश्लेषण भी किया। तो ये किसका एग्जाम्पल होता है? हाईएस्ट लेवल अगर आप अपने थिंकिंग एबिलिटीज को लेकर जाते हो तो ही आप उस नॉलेज को अप्लाई कर सकते हो। अब देखो ये कहाँ से क्वेश्चन आया, लेवल्स ऑफ टीचिंग में से आया। मेमोरी लेवल में जो आप सीखते हो क्या उस चीज को कहीं अप्लाई कर सकते हो? नहीं कर सकते। अंडरस्टैंडिंग लेवल में आप उसको थोड़ा सा डीपली समझते हो, लेकिन फिर भी आप नहीं समझते कि कैसे उसको अप्लाई करना है एंड कैसे उस चीज को एनालाइज करना है। सो, यहाँ पर उसके बाद आता है आपके पास highest level, that is understanding level and reflective level, ठीक है। तो ये highest highest order thinking skills हमें बताता है, जहां पर हम अपने नॉलेज को रियल लाइफ सिचुएशंस में अप्लाई कर सकते हैं और एनालाइज कर सकते हैं कि कहाँ कमी रही थी, कहाँ हमसे गलती हुई थी और कैसे उससे बाहर निकला जा सकता है। सो, ये थे आज के important questions. So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.